नमस्कार दोस्तों, welcome you to GK tricks. इस वीडियो में हम रीट एग्जाम्स के लिए RBSE 7th class की ज्योग्राफी का चैप्टर नंबर 3 से संबंधित सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो आप ईमानदारी के साथ इस वीडियो को देखिएगा और देखिए ये प्रश्न आपके रीट एग्जाम में तो काम आने वाले हैं, फर्स्ट ग्रेड में भी काम आएंगे, सेकंड ग्रेड एग्जाम में भी काम आएंगे। तो इन प्रश्नों को आपको एक बार लिख लेना है, बार बार इन प्रश्नों का आपको रिविजन करना है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वॉन झील किस देश में स्थित है? अमेरिका, ब्राज़ील, ईरान या फिर तुर्की? तो देखिए वॉन झील स्थित है तुर्की में। यहाँ पर फोर्थ नंबर करेक्ट होगा। आप देखिए लोकेशन, यहाँ पर ये तुर्की है और यहाँ पर है लेक वॉन, तो इसकी आप लोकेशन भी ध्यान रखिएगा। और देखिए जो ये वॉन झील है ये विश्व की सबसे खारी पानी की झील है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। जल दिवस कब मनाया जाता है? 25 मार्च, 22 मार्च, 21 मार्च या फिर 15 अप्रैल? तो आप इस फोटो में देखकर इसका आंसर बता सकते हैं, 22 मार्च को मनाया जाता है जल दिवस, ये आप ध्यान रखिएगा। नदी के किनारे स्थित नगर के संबंध में सही सुमेलित नहीं है। दिल्ली, यमुना, लंदन थेम्स नदी, रोम टाइबर नदी, पेरिस सीन नदी, साबरमती जालोर। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा जो साबरमती नदी है, साबरमती नदी इसके किनारे जालोर नहीं है, तो ये आप ध्यान रखिएगा। बाकी के चारों करेक्ट हैं। दिल्ली किस नदी के किनारे बसा हुआ है? यमुना नदी। लंदन है थेम्स नदी के किनारे, रोम है टाइबर नदी के किनारे और पेरिस है सीन नदी के किनारे, ये आप ध्यान रखिएगा। और साबरमती के किनारे कौन सा नगर है? तो अहमदाबाद, ये आप ध्यान रखिएगा। झील के किनारे स्थित नगर के संबंध में सही सुमेलित नहीं है, तो आप बताएं सही आंसर क्या होगा यहाँ पर? डल झील श्रीनगर, पुष्कर झील अजमेर, मिशिगन झील शिकागो, सुपीरियर झील डुलुथ, इरी झील बफेलो। देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, पुष्कर झील के किनारे स्थित पुष्कर है, नॉट की अजमेर, ये आप ध्यान रखिएगा। बाकी के चारों करेक्ट हैं। देखिए इस एक क्वेश्चन से 5 क्वेश्चन रेडी होते हैं, तो सभी के बारे में आपको कंटिन्यूअसली ध्यान रखना है। और देखिए जो ये मिशिगन, सुपीरियर और इरी झील है ये किस महाद्वीप में है? तो देखिए उत्तरी अमेरिका में है, और जो कनाडा और यूएसए हैं उसके बॉर्डर पर हैं ये तीनों झीलें, ये भी आप ध्यान रखिएगा। और इनको कहा जाता है विश्व की महान झीलें। इनके अलावा दो झीलें और कौन-कौन सी हैं? एक है ह्यूरॉन और एक है ऑन्टेरियो, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा सारे फैक्ट।
महासागर के किनारे स्थित नगर के संबंध में सही सुमेलित नहीं है। मुंबई हिंद महासागर, न्यूयॉर्क अटलांटिक महासागर, बीजिंग प्रशांत महासागर, सिंगापुर अटलांटिक महासागर, चेन्नई हिंद महासागर। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा महासागर के किनारे जो स्थित नगरों के संबंध में सही सुमेलित नहीं है वो है सिंगापुर का होगा, ऑप्शन नंबर फोर्थ। देखिए सिंगापुर प्रशांत महासागर के किनारे स्थित है, तो ये आप ध्यान रखिएगा। यहाँ पर अटलांटिक महासागर दे रखा है जो कि गलत है। बाकी के ये चारों फैक्ट भी आपको ध्यान रखने हैं। कोटा किस नदी के तट पर बसा हुआ है? चंबल, बनास, आयड़ या फिर कोई नहीं। तो देखिए कोटा बसा हुआ है चंबल नदी के किनारे। यहाँ पर आप इस चित्र में देखिए, यहाँ पर ये चंबल नदी बह रही है और यहाँ पर आप देखिए ये है कोटा, तो ये आपको ध्यान रखना है। टोंक किस नदी के तट पर बसा हुआ है? चंबल, बनास, आयड़ या फिर कोई नहीं। तो देखिए टोंक बसा हुआ है बनास नदी के किनारे, ऑप्शन नंबर सेकंड इसका करेक्ट आंसर होगा। तो यहाँ पर आप देखिए ये रही बनास नदी और यहाँ पर टोंक है, तो टोंक बनास नदी के किनारे पर बसा हुआ है, ये आपको ध्यान रखना है। उदयपुर किस नदी के तट पर बसा हुआ है? तो देखिए उदयपुर बसा हुआ है आयड़ नदी के किनारे, जिसका नाम है बेड़च नदी, तो ये आप ध्यान रखिएगा। जॉर्डन व इजराइल के मध्य कौन सी झील या फिर सागर स्थित है? अरल सागर, मृत सागर, कैस्पियन सागर या फिर भूमध्य सागर। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड। जो मृत सागर है ये स्थित है जॉर्डन और इजराइल के मध्य। यहाँ पर आप देखिए ये डेड सी, तो ये है इजराइल, ये है जॉर्डन, इन दोनों के मध्य है मृत सागर, ये आप ध्यान रखिएगा। जल प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण कानून कब पारित हुआ था? तो देखिए ये कानून पारित हुआ था 1974 में, ये आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन नंबर सेकंड इसका करेक्ट आंसर होगा। पर्यावरण संरक्षण कानून कब बनाया गया? 1972, 1974, 1986, 1988। तो देखिए ये क्वेश्चन कई बार कई एग्जाम में पूछा हुआ है। पर्यावरण संरक्षण कानून बनाया गया था 1986 में, ये आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर होगा। भविष्य का सोना या नीला सोना किसको कहते हैं? आसमान को, साफ जल को, स्वर्ण मुद्राओं को या फिर कोई नहीं। तो देखिए भविष्य का सोना या फिर नीला सोना ये कहा जाता है साफ जल को। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सेकंड इसका करेक्ट आंसर होगा। जल में किस तत्व की अधिकता के कारण लोगों की हड्डियों से संबंधित लोगों को हड्डियों से संबंधित बीमारियों का सामना करना पड़ता है? कैल्शियम, फ्लोराइड, प्रोटीन या फिर विटामिन। तो देखिए करेक्ट आंसर क्या होगा? देखिए जल में अगर फ्लोराइड की मात्रा अधिक है तो लोगों को हड्डियों से संबंधित बीमारियों का सामना करना पड़ता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सेकंड इसका करेक्ट आंसर होगा।
पृथ्वी पर मौजूद समस्त जल का कितने प्रतिशत जल पीने योग्य है? तीन प्रतिशत, एक पॉइंट पाँच प्रतिशत, दो पॉइंट पाँच प्रतिशत या फिर छः प्रतिशत। तो देखिए पृथ्वी पर मौजूद समस्त जल का दो पॉइंट पाँच प्रतिशत जो जल है वो है पीने योग्य, तो ये आप ध्यान रखिएगा। गंगा नदी को साफ करने के लिए भारत सरकार द्वारा चलाई गई योजना है गंगा एक्शन प्लान, नमामि गंगे, दोनों या फिर कोई नहीं। तो देखिए गंगा नदी को साफ करने के लिए भारत सरकार के द्वारा ये दोनों योजनाएं चलाई गई हैं, तो दोनों इसका करेक्ट आंसर होगा। तो इस चैप्टर से इतने ही क्वेश्चन बनते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर आपको इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में देना है, जो कि हमने लास्ट वीडियो में देखा था। जल समीर कब चलती है? दिन में, रात में, सुबह या फिर सायकाल। और डिटेल से समझा था हमने लास्ट वीडियो में इस क्वेश्चन के बारे में, तो आप जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में इसका आंसर। और अगर आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस करना चाहते हैं जो आज हमने देखे हैं, तो आप हमसे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन हो जाइएगा। सिंपली आपको टेलीग्राम पर जाना है, वहाँ पर सर्च करना है हमारे चैनल का नाम Gk Tricks Education. लगभग चार हज़ार से अधिक स्टूडेंट वहाँ पर ज्वाइन हो चुके हैं, तो आप भी ज्वाइन हो जाएगा। और देखिए अगर आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे तो वो आपको क्वेश्चन अधिक दिन तक याद रहेंगे, इसलिए ये ज़रूरी भी है कि आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी करें। तो इस वीडियो में इतना ही है। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। इस वीडियो में इतना ही है, धन्यवाद।